देखे लगातार एलाइन्स को मिल रही बॉम थ्रेट के बार हवायात्री पैनिक हो गए हैं सरकार से लेकर के सुरक्षाई जिनसी तक अलर्ट मोड में है जब किसी विमान को बॉम थ्रेट मिलती है तो फ्लाइट का पाइलिट सबसे पहले क्या करता है किस तरीके से एसोपी को फॉलो किया जाता है हमारे समादाता केशवजा ने इस पर एक रिपोर्ट तयार की है एर इंडिया के रिटाइट कैप्टन वीके भल्ला से उन्होंने खास बातशीत की आपको सुननी चाहिए भारत में पिछले दो हपतों से ज्यादा समय से तकरीबन सो से ज्यादा इंडियन एरलाइन्स को बंठ रेट की कॉल आ गई है जिसके बाद पूरे जो यातरी है जो खास तोर से हवाय सफर करने वाले यातरी उनके अंदर एक पैनिक क्रियेट हो गया इस वक्त हमारे साथ कै पैले इसको ड्राइब कर रहे हैं जब उनके पास कोई ग्राउंड से ख़वर आती है कि बंठ रेट है इस विवान में तो सबसे पहले आप लोग क्या करते हैं जैसे ही हमें कोई इन्फरमेशन आती है कि हमारी फ्लाइट के अंदर बंठ रेट है तो पहला काम तो जो पैले है एर ट्रेफिक कंट्रोल को कि इस तरह इस एरोकलेन में इस उडान में बंठ रेट है उसके बाद फिर हमारी एक हर एरलाइन की दो प्राइवेट फ्रिक्वेंसिज होती हैं रेडियो फ्रिक्वेंसिज उन फ्रिक्वेंसिज के उपर पाइलेट इन कमांड अपने कंपनी क को इनफॉर्म करता है कि हमारी फ्लाइट पे इस प्रकार का बॉम थ्रेट है और उसके बाद फिर जब बॉम थ्रेट होता है तो पाइलट को एक स्पेशल प्रोसेजर के तहत अ उड़ाया जाता है उसमें प्रेशराइजेशन को मैनुवल कर दिया जाता है और लैंड अस सून as possible किया जाता है और क्योंकि सब जहाजों में एक तो ये सुवीदा होती नहीं कि फ्यूल को डंप किया जा सके और यदी हो भी तो कई बार इतना समय होता नहीं है तो बेस्ट चीज यही है कि उस समय जो भी निरेस्ट एरपोर्ट हो उस पे उतार दिया जाता है एक तहत प्रोसीजर के अनुसार जहाज को उडान बरके और लैंडिंग के बाद फिर नॉर्मल बे पे नहीं जाते हैं एक रिमोट बे पे ले जाते हैं क्योंकि नॉर्मल बे पे तो बहुत सारे पैसेंजर्जर्स और बहुत चैल पहल होती है हर एरपोर्ट पे यदि इन दा केस यदि कोई सच में एक्स्प्लोज्जन हो तो काफी नुकसान होता है तो होने की संभाव ना होती है और लेकिन जिमोट बे पे ले जाया जाता है वहाँ पे फिर सारी सीक्योरिटी एजिंसिज आ जाती है मौम को ढूणडा जाता है डिफ्यूस किया जाता है पैस बिनित्सिंग के साथ के सुक्मार जा, भारत 24 दिल्ले